नमस्कार दोस्तों मेरा नाम नीरच है और स्वागत है आप सबी का आपके अपने यूटूब चैनल मेजिस्टिक हिमाचल पर दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको शिम्ला स्थित बगवान शिरी राम के परमभग हनुमान जी को समर्पित जाकु मंदिर के दर्शिन करवाने वाले हैं तो आए शुरू करते हैं जाको मंदिर हिमाचल परदेश की राजधानी शिम्ला के परमुक धार्मिक स्थलों में से एक है यह प्रसिद मंदिर जाको पाड़ी पर स्थित है रिज मॉलोड पर स्थित लाइवरेरी के साथ बाए हाथ की तरफ से मंदिर के लिए सड़क जाती है यहां से मंदिर की दूरी लगबग धाई किलोमेटर है शिम्ला के आसपास के छेतरों से भी हनुमान जी की 108 फीट उची मूर्टी देखी जा सकती है हनुमान जी को समर्बित यह मंदिर हिंदू आस्था का मुखिक केंदर है सड़क से लेकर मंदिर तक आगे का मार्ग लोए की चादरों से ढका हुआ है सड़क से लेकर मंदिर के प्रांगन तक पूरी हनुमान चालीसा लिखी हुई है भक्तगर्ण मंदिर की सीडियां चड़ते हुए हनुमान चालीसा का उचारन करते हुए जाते है दोस्तों मौलोड से लेकर जाखु मंदिर तक बड़ी संख्या में आपको बंदर मिलेंगे इसलिए अपने साथ कोई भी खाने पीने का समान ना ले जाएं क्योंकि बंदर आपको रोक कर वो चीज़े आपसे चीन सकते हैं दोस्तों पवन पुत्र की यह मूर्ती 108 फीट की है जो यहां आने वाले हर भक्त को अपनी और आकरशित करती है जाखु मंदिर के अंदर ही हनवान जी की मूल प्रतिमास थापित है 108 फीट उची मूर्ती का निर्मान सन 2010 में करीब 2 करोड उपए की लागत से किया गया था माना जाता है कि इस मंदिर की स्थापना त्रिता युग में याकु रिशी ने की थी और उनी के नाम पर मंदिर का नाम जाखु मंदिर रखा गया मंगलवार और शनिवार को होने वाली आरती में यहां काफी लोग आते हैं और जिस बक्त की मुराद पूरी होती है वह रविवार को अपनी शर्दा से बंडारक करवाता है दोस्तो हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही उमीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी फिर मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद पहाड़ी पर राज्य सरकार द्वारा वीबिन ट्रेकिंग और परवतार रोहन गतिवी दियां आयोजित की जाती है दोस्तों मंदिर के साथ ही एक पार्क भी है जहां से आजपास बरफ से डखी पहाड़ीयों के मनोरम दिरिशे देखे जा सकते हैं मंदिर प्रांगण में कैफे भी है जहां आप नाचता चाय स्नेक्स इत्यादी का आनंद ले सकते हैं